हेलो दोस्तों, आज हम लोग इंटीग्रेशन के सम करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको sine square, sine to the power four और कॉस क्यूब दिख रहा होगा, ठीक है। तो डायरेक्टली तो ये इंटीग्रेशन का फॉर्मूला बनेगा नहीं कुछ भी, और यहाँ पे किसी को मुझे टी पुट करना पड़ेगा क्योंकि मैंने आपको सिखाया है जब भी टी पुट करेंगे तो उसका डेरिवेटिव होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे अगर मैं साइन को टी पुट करता हूँ ना तो उसका डेरिवेटिव कॉस मौजूद है, ठीक है। बट ये चीज़ को सबसे पहले मैं ऐसा लिख लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे साइन कॉस क्यूब है, तो कॉस क्यूब को मैं ऐसा लिख लेता हूँ sine to the power four x लिख लेता हूँ और कॉस क्यूब को लिख लेता हूँ cos square x into cos x, ठीक है। ये चीज़ मैंने क्यों लिखा वो आपको समझेगा। अब यही सेम चीज़ को मैं ऐसा लिख सकता हूँ sine to the power four x और कॉस को मैं ऐसा लिख सकता हूँ one minus sine square x, क्योंकि ये हमारा आइडेंटिटी का फॉर्मूला है। तो sine square plus cos square one होता है, तो इसके लिए कॉस स्क्वायर की value one minus sine square हो जाएगा और यहाँ पे कॉस एक्स आ जाएगा। देखो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं साइन एक्स को टी पुट करूँगा, तो पुट साइन एक्स टी, इसका मतलब क्या, फिर इसका डेरिवेटिव लेंगे तो साइन का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा cos x is equal to d t by d x, जिसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं cos x into d x is equal to d t, क्यों, क्योंकि डी एक्स यहाँ पे आ जाएगा। तो ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा। तो आपका आई अभी क्या हो जाएगा, पूरा टी के टर्म्स में चेंज हो जाएगा, क्योंकि साइन को मैंने क्या लिया, टी लिया, तो ये क्या हो जाएगा t to the power four और ये हो जाएगा one minus t to the power square और ये हो जाएगा डी टी, क्योंकि पूरे को हमको टी में कन्वर्ट करना है। देखो इंटीग्रेशन हम ऐसे ही सॉल्व करते हैं, या तो आप जनरली उसका फॉर्मूला अप्लाई करो जो कि यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, या तो फिर आपको टी पुट करके इसको जनरल फॉर्मूला में अरेंज करना है। तो अब आपका आई क्या हो जाएगा, अब आपका आई हो जाएगा integration of t to the power four अंदर जाएगा और यहाँ पे integration of t to the power six हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे प्लस माइनस है, इसके लिए मैंने इसको अंदर, अंदर, अंदर पुट कर दिया इंटीग्रेशन को। तो अब ये क्या हो जाएगा, x to the power n का फॉर्मूला हो जाएगा, तो t to the power four का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा t to the power four plus one upon four plus one minus t to the power six plus one upon six plus one plus c, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, अब हम रीसब्स्टिट्यूट करेंगे, ठीक है। तो आपको रीसब्स्टिट्यूट करना है किसकी वैल्यू, टी वैल्यू। तो टी की वैल्यू जो हमने साइन एक्स ली थी वो अभी आपका क्या हो जाएगा, देखो टी के बदले क्या आ जाएगा साइन एक्स, और यहाँ पे फोर प्लस वन कितना हो जाएगा five by five minus sine x या टी के बदले, और फिर ये seven by seven plus c हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं, यहाँ पे अभी one upon four x plus five x to the power minus eleven दिया। कभी भी याद रखना आपको x to the power minus दिया रहता है ना, तो जैसे suppose x to the power minus n है तो इसको हम लोग one upon x to the power n लिखते हैं, ठीक है, क्योंकि ऊपर जाके ये नेगेटिव हो जाता है पावर इसका। तो ये चीज़ को भी हम वैसे ही लिखेंगे, तो यहाँ पे ये हो जाएगा one upon four x plus five by x to the power eleven d x हो जाएगा।
अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अब यही सेम चीज़ को x to the power eleven को यहाँ पे शिफ्ट करूँगा तो वो हो जाएगा फोर एक्स ऑलरेडी है तो इलेवन क्या हो जाएगा x to the power twelve, क्योंकि वन तो ऑलरेडी है ना x to the power one, और प्लस फाइव, और ये डिवाइड बाय जो x to the power eleven होगा वो ऊपर जाके x to the power eleven हो जाएगा, ठीक है। मतलब जो भी डिनोमिनेटर वाला पार्ट है वो न्यूमरेटर में चलेगा। तो देखो अब आप इसको सॉल्व कर सकते हो। तो अब ये नीचे वाले पार्ट को टी पुट करो, मतलब four x to the power twelve plus five को टी पुट करो, तो देखो यहाँ पे फोर फोर ही रहेगा, x to the power twelve का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा twelve x to the power twelve minus one is equal to d t by d x, क्योंकि x to the power n का फॉर्मूला ये डेरिवेटिव ये होता है और फाइव का डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो ये फोर इंटू ट्वेल्व हमें ज़रूरत नहीं है तो इसको हम लोग नीचे भेज देंगे, तो ये कितना बचेगा x to the power eleven और ये डी एक्स और ये हो जाएगा डी टी और ये हो जाएगा फोर्टी एट, क्योंकि फोर इंटू ट्वेल्व करेंगे तो वो फोर्टी एट हो जाएगा नीचे। मतलब x to the power eleven d x, मतलब इसको आप क्या पुट कर सकते हो d t by forty eight. तो यहाँ पे ये हो जाएगा integration of d t by forty eight और यहाँ पे ये हो जाएगा वन बाय, इसको तो हमने टी लिया ना तो ये टी हो जाएगा। देखो ये पूरा इसमें इंक्लूड हो गया, ये वाला पार्ट हो गया। तो अब यहाँ पे वन अपॉन फोर्टी एट बाहर आ जाएगा और integration of one by t d t हो जाएगा, जिसका आंसर हमें पता है वन बाय फोर्टी एट और वन बाय टी का integration डायरेक्टली पता है log mod of t plus c. अब हम क्या करेंगे, टी की वैल्यू रीसब्स्टिट्यूट करेंगे, तो रीसब्स्टिट्यूट टी वैल्यू, तो टी वैल्यू रीसब्स्टिट्यूट करेंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा one upon forty eight log mod of t की वैल्यू क्या थी four x to the power twelve plus five plus c, हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक और सम देखते हैं। यहाँ पे अभी सपोज ऐसा वाला सम है, integration of e to the power log of ये है, ठीक है। तो सपोज इसे हम ऐसे लिख लेते हैं कि ये जो भी ई टू दी पावर है इसको मैं पहले अच्छे से लिख लेता हूँ, तो थ्री ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा ई लॉग एक्स क्यूब हो जाएगा, क्योंकि लॉग की प्रॉपर्टी है। और ये वाला पार्ट देखो रेसिप्रोकल अभी अभी मैंने आपको बताया था माइनस वन होगा तो वो नीचे जाके क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा x to the power four plus one हो जाएगा। तो एक लॉग की प्रॉपर्टी अगर आपको पता होगा ई लॉग ई, यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब ई है, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब वो ई है, और यहाँ पे कुछ भी होगा ए तो उसका आंसर ए होता है, ठीक है, ये प्रॉपर्टी है आपकी। तो यहाँ पे जो बचा हुआ आंसर है वो क्या हो जाएगा, देखो ई लॉग ई है तो यहाँ पे बचा हुआ आंसर एक्स क्यूब हो जाएगा, और यहाँ पे नीचे क्या हो जाएगा x to the power four plus one d x. देखो अभी आपको क्या करना है, अभी नीचे वाले को टी पुट करना है। अब ये नीचे वाले को टी मैं क्यों पुट कर रहा हूँ, ऊपर को क्यों नहीं पुट कर रहा हूँ, वो आपको धीरे धीरे समझेगा, क्योंकि इसका डेरिवेटिव ऊपर है, ठीक है, तो इसका डेरिवेटिव नीचे नहीं है, तो जिसका डेरिवेटिव मौजूद है हम उसी को टी पुट करेंगे। तो x to the power four का क्या हो जाएगा, four x to the power three हो जाएगा, और ये हो जाएगा d t by d x differentiate करने पे। तो इसको मैं ढंग से लिख लेता हूँ, एक्स को यहाँ पे भेज देता हूँ, तो ये हो जाएगा एक्स क्यूब डी एक्स और ये हो जाएगा डी टी बाय फोर, ठीक है। तो इसके बदले हम क्या लिखेंगे, इसके बदले डी टी बाय फोर। तो ये हमारा हो जाएगा डी टी बाय फोर और यहाँ पे हो जाएगा, इसको तो हमने टी लिया था तो वन बाय टी। अब इसका वन बाई टी का क्या हो जाएगा, पहले तो वन बाय फोर हम बाहर निकाल लेते हैं, integration of one by t बचेगा डी टी। तो वन बाय फोर का क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one by four log mod of t plus c हो जाएगा, क्योंकि ये फॉर्मूला है उसका। और अब मैं क्या करूँगा, री सब्सिट्यूट करूँगा किसकी, टी की वैल्यू। तो री सब्सिट्यूट टी वैल्यू पे ये क्या हो जाएगा, one by four log mod of t की जो भी वैल्यू थी x to the power four plus one plus c answer हो जाएगा।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम Jatin sharma है। IIT JAM mathematics में मेरा All India Rank 406 था। मैं ऑनलाइन पर्सनल लेक्चर या तो डाउट सॉल्विंग रहता है, कोई भी क्लास रहेगा, कोई भी टॉपिक रहेगा mathematics का, degree का भी रहेगा तो भी चलेगा। आप मुझे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस भी मिल दिया है। आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और ये वीडियो में अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे फेसबुक या Instagram पे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।